तो साथियों नमस्कार और स्वागत है आप सभी का Study Circle पे। और इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं MP PSC 2023 के लिए जनरल साइंस बेस्ड कुछ वन लाइन फैक्ट जिनसे अधिकांशतः सवाल पूछे जाते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम देखें आरडीएक्स को। तो आरडीएक्स जिसे कि अमेरिका में साइक्लोनाइट, जर्मनी में हेक्सोजन और इटली में टी फोर के नाम से जाना जाता है। तो इसमें क्या होता है कि प्लास्टिक जैसे पदार्थ जैसे कि पॉलीब्यूटाइन, एक्रिलिक एसिड या पॉलीयूरेथेन को मिलाकर प्लास्टिक बॉन्डेड एक्सप्लोजिव बनाया जाता है, यानी कि विस्फोटक पदार्थ बनाया जाता है। और यह एक प्रचंड विस्फोटक होता है और इस ये क्या करता है, तापमान और आग फैलाने की गति को बढ़ाने के लिए इसमें एल्युमिनियम चूर्ण को मिलाया जाता है। तो आरडीएक्स जो है विस्फोटक है। इसके अलावा जो निशान लगाने वाली स्याही जो है, जो कि हम जब वोट डालते हैं तो हमारे हाथ में लगाया जाता है, तो उसमें सिल्वर नाइट्रेट का प्रयोग किया जाता है और मतदान के समय हमारे उंगलियों पर इसे ही लगाया जाता है, स्याही को, जिसमें सिल्वर नाइट्रेट का प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा ये जो स्याही है इसमें कैल्शियम और मैग्नीशियम का मिश्रित सिलिकेट भी होता है। साथ ही साथ रेशम और ऊन जो है ये जंतु के प्राकृतिक रेशे हैं। इसके अलावा सूत का जूट और हेम्प जो है ये वानस्पतिक प्रकार के प्राकृतिक रेशे हैं। और सबसे पहले संश्लेषित किया जाने वाला रेशा अगर कोई है तो वो है नाइलॉन। जबकि एंजाइम की बात करें तो एंजाइम जो है विशेष प्रकार के प्रोटीन होते हैं और गैमेक्सिन जो है ये एक प्रकार, एक विशेष प्रकार का प्रोटीन है। इसके अलावा जो ये फेरिक क्लोराइड है ये खून का स्कंदन करता है या उसको रोकने का काम करता है, इसलिए इसका उपयोग खून के रोक, रोकने में किया जाता है। इसके अतिरिक्त नीली स्याही बनाने में फेरस सल्फेट का प्रयोग किया जाता है और हेक्साक्लोरोएथेन को कृत्रिम कपूर कहा जाता है, यानी कि आर्टिफिशियल कपूर। इसके अलावा फॉर्मेल्डिहाइड को lactose के साथ मिलाकर फार्मा फार्मा मिंट बनाया जाता है, जिसे कि गले की दवाई के रूप में प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा जो हाइड्रोजन परऑक्साइड है जिसका फार्मूला h2o2 है, इसका प्रयोग रेशम, ऊन तथा हाथी दांतों के विरंजन में किया जाता है। इसके अलावा सोडियम बाइकार्बोनेट यानी कि N H C O three का प्रयोग बेकिंग पाउडर, झागदार पेय और अनेक प्रकार के दवाई में किया जाता है। इसके अलावा पोटेशियम क्लोरेट यानी कि के सी एल ओ थ्री का प्रयोग आतिशबाजी और कीड़े मारने की दवाई के रूप में किया जाता है। जबकि पोटेशियम साइनाइड की बात करें तो ये एक प्रकार का विष है जिसका प्रयोग सोने और चांदी के विद्युत लेपन में किया जाता है। और कॉपर सल्फेट की बात करें सी यू एस ओ फोर, ये एक प्रकार का जहर है जिसे कीटाणुनाशक के रूप में प्रयोग किया जाता है। और कैल्शियम कार्बोनेट की बात करें या सी ए सी ओ थ्री, तो इसका प्रयोग दंतमंजन, पाउडर और पेस्ट बनाने में किया जाता है। और मरहम और चेहरे की क्रीम बनाने में जिंक ऑक्साइड या जेड एन ओ का प्रयोग किया जाता है। और ये जो जिंक सल्फाइड है ये स्फुदीप्ति पर्दे यानी कि फास्फोरेंस स्क्रीन बनाने में इसका प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा जो मर्क्यूरिक क्लोराइड है यानी कि H G C L three, इसका एक प्रतिशत जो विलयन जो है ये शल्यकर्म औजारों के निर्जर्मीकरण या स्टेरिलाइजेशन में किया जाता है इसका प्रयोग, यानी कि ऑपरेशन वगैरह में मर्क्यूरिक क्लोराइड का एक प्रतिशत विलयन जो है, जो जितने भी शल्यक्रिया में जो औजार प्रयुक्त होते हैं उनको स्टेरिलाइजेशन किए करने में प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा जो पारा है एच जी मरकरी, उसका उपयोग मरकरी वाष्प लैंप बनाने में किया जाता है। साथ ही साथ जो एल्यूमिनियम का है, एल्यूमिनियम का प्रयोग सिगरेट, साबुन, मिठाई लपेटने के लिए जो पतली परत होते हैं उसके रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा कैल्शियम फास्फेट की बात करें तो इसका प्रयोग जो है टे-, टूथपेस्ट बनाने में किया जाता है। और जो प्लास्टर ऑफ पेरिस है, तो जो हमारा हड्डी टूटता है तो उस पर प्लास्टर चढ़ाने के काम आता है प्लास्टर ऑफ पेरिस। इसके अलावा जो grafite होते हैं इनका प्रयोग शुष्क स्नेहक या ड्राई लुब्रिकेंट के रूप में किया जाता है। और बादल और कोहरा जो है ये एक प्रकार के कोलाइडी विलयन होते हैं। और जब एक द्रव दूसरे अमिश्रणीय द्रव में परिक्षेपित होकर यानी मिलकर कोलाइडी विलयन बनते हैं तो इसे पायस कहलाता है, जैसे कि दूध। इसके अलावा जो हीलियम गैस है ये काफ़ी हल्की होती है, जिसकी वजह से इसे वायुयानों के टायरों में भरा जाता है। और हीलियम और ऑक्सीजन का मिश्रण गहरे समुद्र में गोताखोरों द्वारा वायु के स्थान पर प्रयोग किया जाता है। इसका वजह यह है कि अधिक दाब पर हीलियम नाइट्रोजन की अपेक्षा रक्त में कम विलेय होता है। और जो दमा के रोगी होते हैं उनको हीलियम और ऑक्सीजन का मिश्रण वायु के स्थान पर दिया जाता है। जो इन्हेलर का प्रयोग करते हैं उसी में ये होता है। इसके अलावा जो विज्ञापन चिन्ह होता है, आप देखेंगे रंग बिरंगे चमक रहे हैं, तो उसमें विभिन्न रंगों के, के प्रकाश उत्पन्न करने के लिए नियान गैस का प्रयोग किया जाता है। और हवाई अड्डों पर विमान चालकों को संकेत देने के लिए नियान लैंप का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि जो नियान लैंप है यह ये प्रकाश कोहरे में अधिक चमकता है। इसके अलावा रेडान गैस का प्रयोग कैंसर के उपचार में किया जाता है। और जो हाइड्रोजन परऑक्साइड है उसके तनु विलयन का प्रयोग कीटाणुनाशकों के रूप में दांत, कान, हाथ आदि के घाव धोने के में किया जाता है h2o2 का। और जो क्लोरोनीकृत जल होता है या क्लो क्लोरिनेटेड वाटर होता है उसका गुण जो है अम्लीय होता है। और जंग लगना एक प्रकार का परिवर्तन है जो कि रासायनिक परिवर्तन की श्रेणी में आता है। और जो सोना है यानी गोल्ड, ये ताप का कुचालक होता है। इसके अलावा जो सीसा है या लेड पीबी जिसे हम कहते हैं, ये हाइड्रोक्लोरिक अम्ल में गल जाता है। इसके अलावा जब बिजली चमकता है तो उस समय हवा में उपस्थित ऑक्सीजन और नाइट्रोजन का कुछ भाग नाइट्रोजन ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाता है। इसके अलावा किसी भी वस्तु का वजन विषुवत रेखा की अपेक्षा ध्रुव पर अधिक होता है, यानी किसी वस्तु का वजन विषुवत वृत्त पर, विषुवत रेखा पर कम होगा, जबकि ध्रुव की ओर जाने पर बढ़ जाएगा। इसके अलावा जो साल्टेड सॉल्यूशन यानी कि जो लवण घोल होता है जिसमें उसकी अपेक्षा शुद्ध जल का क्वथनांक अधिक होता है, यानी कि जो शुद्ध जल होता है उसका क्वथनांक अधिक होता है क्योंकि वो शुद्ध होता है, उसमें कोई मिश्रण या अशुद्धि नहीं मिला होता है। इसके अलावा विद्युत बल्ब के अंदर आर्गन गैस भरी जाती है क्योंकि ये अक्रिय गैस होती है। और खून का जमना या रक्त का जमना एक प्रकार का रासायनिक परिवर्तन है जो कि हवा की उपस्थिति में होता है। जब हवा उपस्थित होता है तभी खून जमता है। और हाइड्रोजन परऑक्साइड का कीटाणुनाशक के अलावा और उपयोग भी है कि इसका प्रयोग जो है, जो पुराने तैल चित्र के जो रंग हैं उनको फिर से प्राप्त करने में किया जाता है। और सिल्वर ब्रोमाइड का प्रयोग जो है फोटोग्राफी और फिल्मों में किया जाता है। इसके अलावा अम्लराज, जो एसिड किंग की अगर हम बात करें अम्लराज, तो उसमें एक भाग जो है सांद्र नाइट्रिक अम्ल का होता है और तीन भाग सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है, तब जाकर मिलकर अम्ल राज बनता है। इसके अलावा जिंक ऑक्साइड को जस्ते का फूल कहा जाता है, जबकि फलों को सुरक्षित रखने के लिए फार्मिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है और खाद्य पदार्थों के संरक्षण के लिए बेंजोइक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। और जो वाटर गैस है इसका प्रयोग अल्कोहल और हाइड्रोजन आदि के औद्योगिक निर्माण में किया जाता है। और पौधे जो होते हैं ये नाइट्रोजन गैस को नाइट्रेट के रूप में ग्रहण करते हैं। इसके अलावा अमोनिया गैस जो है उससे आंसू गैस बनाई जाती है और tnt इसका पूरा नाम ट्राई नाइट्रो टालुइन होता है, जबकि हाइड्रोजन का परमाणु जो है सबसे हल्का होता है। तो ये था मध्य प्रदेश पीएससी 2023 के लिए सामान्य विज्ञान से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण वन लाइनर। बाकी अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।